चाइना नहीं, जिपैन नहीं, साउथ कोरिया नहीं, बल्कि वियतनाम बन चुकी है एशिया की फास्टेस ड्रोइंग एकॉनमी, जिस टाइम पर सारी एशियन एकॉनमी एक डिक्लाइन का फेज एक्सपीरेंस कर रही है, वही वियतनाम की एकॉनमी ने 8% ग्रोथ दिखाई है जो उसके टागेट से 2% ज्यादा है, दोस्तों भले ही पिछले साल पैंडेमिक की वज़ा से वियतनाम ने इतनी ग्रोथ ना करी हूँ, लेकिन इस साल वर्ल्ड लाजस्ट कैशू प्रोद्यूसिंग देश ने अपने पिछले 25 सालों में सबसे ज्यादा ग्रोथ दिखाई ह इस पर बात करना इसलिए जरूरी है क्योंकि ज्यादातर कंट्रीज ने जियो पोलिटिकल टेंशन की वज़ा से काफी स्लो ग्रोथ शोग करी और वियतनाम भी भारत की ही तरह एक यंग देश माना जाता है। आने वाले टाइम में वियतनाम एक ग्लोबल टेक हब बनके भी की उभर सकता है और अगर आपको इस वील्ड से कुछ नया सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सरूर शेयर करें।